हेलो फ्रेंड्स राधे राधे प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सस्क्राइब कीजिएगा और आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और ब्यूटिफुल डिजाइन बताती हूँ जो मैंने जीरो नंबर के काना जी के लिए बनाई है इसके लिए हमें मैंने चुली तो पहले ही बना ली है और फिर मैं इसका घेरा बनाती हूँ इसके लिए मैंने हर एक क्रोसिया में हमें दो दो डबल क्रोसिया करते जाना है हर एक चैन में दो दो डबल क्रोसिया इस तरह से हम हर एक लूक में हम दो दो डबल क्रोसिया करते जाएंगे यह देखू मैंने अब यह पूरा राउंड कंपलीट कर दिया है अब मैं इसे स्लिप स्टिच के साथ स्लिप स्टिच कर देती हूं और अब मैं दो चैन लोंगी एक दो और फिर इस में मैं एक बार डबल क्रोसिया करूंगी और फिर आगे मैं एक बार फिर डबल क्रोसिया करूंगी और उस से अगले में भी एक बार डबल क्रोसिया करूंगी इस में भी एक बार डबल क्रोसिया और इस में भी एक बार डबल क्रोसिया ऐसे ही मैं पूरा राउंड हर एक क्रोसिया ही करते जाना है ऐसे ही मुझे पूरा राउंड कंपने और अब मैं इस राउंड के लाश्ट में आ गई हूँ यह देखूं अब मुझे यहां स्लिप स्टीच के साथ इसको दूसरे राउंड कंपलीट हो गया है अब मुझे दो चैन लेनी है दो चैन के बाद मैं अपने तीसरे राउंड के स्टार्ट हो गया है और तीसरे राउंड में मैं एक बार पहले में एक बार डबल क्रोसिया और दूसरे में भी एक बार डबल क्रोसिया और फिर दो बार डबल क्रोशिया अब तीसरे हुक में मैं दो बार डबल क्रोशिया करूँगी अब एक बार डबल क्रोशिया सेकेंड में भी एक बार डबल क्रोशिया और अब धर्ड में दो बार डबल क्रोशिया इसी तरह हमें ये तीसरे राउंड भी कम्प्लीट करते जाना है दो बार डबल क्रोशिया अब एक बार डबल क्रोशिया फिर से एक बार डबल क्रोशिया और अब दो बार डबल क्रोशिया अब ये तीसरा राउंड भी कम्प्रेट हो गया है अब मैं इसी स्लिप स्टिच के साथ यहां पर अटेच कर दूँगी अब मैं दो चैन लूँगी एक दो और फिर मैं यहां पर एक बार डबल क्रोशिया करूँगी और अगले में भी एक बार क्रोशिया और उसी अगले में भी एक बार डबल क्रोशिया तीन और अब फूर्थ राउंड में हम फूर्थ क्रोशिया में हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगी पहले में हम एक बार डबल क्रोशिया एक बार डबल क्रोशिया अगले में भी हम दूसरे में भी हम एक बार डबल क्रोशिया और थर्ड में भी हम एक बार डबल कुरोशिया और फूर्थ में हम दो बार डबल कुरोशिया करेंगे ये देखे फ्राइंस ऐसे ही हमें इस राउंड को भी कम्प्लीट कर देना है अब हमारा इस फूर्थ राउंड भी कम्प्लीट हो गया है और अब मैं इसे स्लीप स्टीच के साथ जोइंट कर दूँगी और अब मैं ये धागा भी कट कर दूँगी यहां से अब मैं इसमें जो मुझे डिजाइन बनाना है उस कलर से मैं इसमें वो कलर अटैच कर दूँगी इस तरह जो मैंने उद्धागा रहा है अब मैं एक दो दो चैन लूँगी और अब इसको हम तर्न कर लेंगे अपने डिजाइन को जो मुझे डिजाइन बनाना है उसको मैं तर्न कर लूँगी और अब इस में मैं इस लूप में मैं छे डबल ग्रोशिया करूंगी एक दो तर्न दो दो, तिन चार पांच शे शे पार डबल क्रूजिया करके फिर मुझे पांच बार के क्रूजिया चोड़ देने हैं एक, दो, तेन चार, पांच और चटे में मुझे छे बार डबल क्रूजिया फिर से करना है चार, पांच और ये च्छे और फिर से हमें एक, दो, तेन, चार, पांच और चटे में मुझे छे बार डबल क्रूजिया करने हैं चे बार डबल क्रूजिया करेंगे हमा पांच और ये च्छे और फिर से हमें एक, दो, तीन, चार, पांच चटे में हमें फिर से चे बार डबल क्रूजिया करने हैं ऐसे ही हम पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे अब हमारा ये पहला राउंड भी कंप्लीट हो गया है और हम इसे यहां पर स्लिप स्टिच कर देंगे ये राउंड हमारा complete हो गया है और अब हम क्या करना है हमें हम एक चैन लेंगे और फिर हमें ये जो six double crochet डाले हैं उनमें से हम तीन इनके center में तीन के बीच में से हम आठ बार हमें double crochet करना है ऐसे करके हमें तीन इधर चोड़के तीन इधर और बीच में हमें आठ बार double crochet करना है तीरी चार पाची देश्वा देस्ट शेश्वारी साथ आठ आठ बार डबल क्रोशिया करके हमें यह यहां पर हमें स्लिप स्टिच कर देना है और फिर से हमें क्या करना है इन दोनों के सेंटर में हमें तीन इधर छोड़के तीन इधर और बीच में हमें आठ बार डबल क्रोशिया करना है अब इस राउंड के हम लाश्ट में आ गए हैं और ये देखो ये तीन चैन के बीज में से हमने आठ बार डबल क्रोसिया करना है दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और अब हमें स्लिप स्टीच के साथ यहां पर इस राउंड को खत्म करते हैं और यह देखो, अब यहां से मैं इसको कट कर लेती हूँ और इस दाग्गे को मैं अंदर की तरफ रेज़े हैं कर लेते हैं और एक्स्ट्रा दाग्गा हम इस सीजर की हेल्प से कट कर देंगे और यह देखो हमारी जीरो नंबर के कानाजी की ट्रेस बनकर त्यार हो गई है प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर देना और बैल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें धन्यवाद राधे राधे फ्रेंड्स